नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही महत्वपूर्ण और इंटरेस्टिंग सेशन के साथ आपके सामने उपस्थित हैं कि भारत और कनाडा के जो रिश्ते हैं लगभग लगभग बिगड़ ही चुके हैं, क्योंकि कनाडा ने भारतीय राजदूत को बाहर कर दिया है। अब क्यों इसको बाहर किया है, तो असल में वजह है G20 सम्मेलन के अंदर कनाडा के राष्ट्रपति, जो कनाडा के प्रधानमंत्री हैं जस्टिन ट्रूडो, इनको बिल्कुल भी सम्मान इज्जत ना देना। क्या है मामला, इसको आज समझेंगे और किस प्रकार से जस्टिन ट्रूडो ने अपने ईगो के द्वारा अपनी ही कब्र खोदनी शुरू कर दी है। किस प्रकार से जैसा पाकिस्तान का हाल भारत के द्वारा कर दिया है, ग्लोबल आइसोलेशन के अंदर पाकिस्तान को भारत के द्वारा पहुंचाया गया है। आज के सेशन में जानेंगे कि कनाडा के राष्ट्र प्रधानमंत्री जो हैं जस्टिन ट्रूडो, वो स्वयं अपने देश को कितनी बड़ी मुसीबत के अंदर धकेल रहे हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण आज का सेशन होने वाला है, बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। कहानी की शुरुआत आखिर होती कहाँ है, तो कहानी की शुरुआत होती है G20 के सम्मेलन में। G20 सम्मेलन में शामिल होने आए थे कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो। और कनाडा के जो अखबार हैं, ये कनाडा का ही न्यूज़पेपर है जिसके अंदर आप खबर छपी देखते हैं दिस वे आउट। अब यहाँ पर ये अपना तीन दिन तक इनका जहाज खराब हो जाता है, तीन दिन तक ये भारत के अंदर फंसे रहते हैं। भारत ना तो अपना जहाज इनके लिए भेजता है, G20 के अंदर जब ये आते हैं तब प्रोटोकॉल के तहत इनका स्वागत किया जाता है और उसके बाद तीन दिन तक जब ये फंसे थे इंडिया में, इनसे किसी प्रकार का कोई भी बर्ताव नहीं किया जाता, कोई भी इन्हें कोई डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी या फिर कहें कि कोई ज़्यादा स्वागत सत्कार इनको नहीं दिया जाता है। और इनके अखबार इनके देश में छाप देते हैं दिस वे आउट कि पीएम मोदी इनको बाहर का रास्ता दिखाते हुए नजर आते हैं। तस्वीर जो है इस प्रकार से छापी जाती है। इनके देश के लोग कहते हैं कि घनघोर बेइज्जती आप करा आए हैं। शुरुआत में ट्रूडो को ये समझ में नहीं आया। G20 के बाद ये अपने देश में पहुंचते हैं, अपने लोगों से डिस्कस करते हैं, तब इन्हें समझ में आता है कि भैया इंडिया ने हमारी घनघोर बेइज्जती कर दी, मोदी जी ने बंद कमरे में लगाकर आपकी डांट लगा दी। अब इस बात से ये क्षुब्ध होते हैं। क्षुब्ध होने के बाद एक कदम उठाते हैं कि Canada's trade mission to India postponed. एक फ्री Trade agreement की चर्चा चल रही थी कनाडा और इंडिया के बीच में, तो ये जो फ्री Trade agreement था, एफटीए था, इसको पोस्टपोन्ड कर दिया जाता है। क्या इससे भारत को कोई नुकसान होगा? तो उत्तर है नहीं, क्योंकि लगभग लगभग बराबर का ही व्यापार किया जाता था, भारत को इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला है। क्या कनाडा को, कनाडा के द्वारा, ट्रूडो के द्वारा जो ये कदम उठाया गया है, क्या ये कनाडा को नुकसानदेह साबित होगा? तो जी हाँ, बिल्कुल साबित होगा। और आज के सेशन में हम पूरे में यही जानने का प्रयास करेंगे। Canada India trade talk paused, जो हमारी व्यापार की बातें चल रही थी उसको पॉज इनके द्वारा कर दिया जाता है।
जब इतना सब करने के बाद कोई ज़्यादा फ़र्क इंडिया के ऊपर नहीं पड़ता है तो इनको लगता है कि अभी बात नहीं बनी है, कुछ और करना चाहिए। फिर ये आरोप लगाते हैं, India could be behind killing Canadian Sikh Hardeep Nijjar says Trudeau. अब ये कहते हैं कैनेडियन सिख, असल में इसको समझने के लिए आपको समझना होगा कि कनाडा के अंदर बड़ी मात्रा में भारतीय रहते हैं और जो भारतीय रहते हैं उनके अंदर भी सिख समुदाय के लोग हैं, वो एक बड़ी मात्रा में रहते हैं। तो सिख समुदाय के अंदर भी कुछ लोग ऐसे हैं, बहुत कम संख्या है ऐसे लोगों की, जो कि खालिस्तान की मांग करते हैं कि भारत के अंदर से पंजाब और पंजाब के आसपास के जो क्षेत्र हैं उनको तोड़कर खालिस्तान नाम का एक नया देश बनाया जाए। इसी मांग को करने वाले जो लोग हैं उनका समर्थन करते हुए नजर आते हैं ट्रूडो। अब ये हरदीप सिंह निज्जर आखिर कौन था जिसको मारा गया था किसी समय पर, उसकी भी खबर हमने आपसे साझा की थी कि किस प्रकार से रहस्यमयी ढंग से बाहर जो खालिस्तान समर्थक हैं वो एक एक करके मौत के घाट उतारे जा रहे हैं, किसके द्वारा मारे जा रहे हैं, क्यों मारे जा रहे हैं, इस प्रकार से कुछ भी निकल कर नहीं आया था। लेकिन पूरी दुनिया ये समझ चुकी थी कि भारत की जो हमारी रॉ है, जो हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी, चाहे वो आईबी है, हमारी इंटेलिजेंस ब्यूरो, इनके द्वारा ही विदेशों के अंदर ये काम किया जा रहा है। अब इस बात को ग्लोबल एक्सेप्टेंस दे दिया जाता है ट्रूडो के द्वारा। कनाडा के जो प्रधानमंत्री हैं ट्रूडो, वो खुद अपने देश की संसद में खड़े होकर ये बयान देकर पूरी दुनिया के सामने बता देते हैं कि भारत की एजेंसियां ही पीछे हैं जो मारा गया था हरदीप सिंह निज्जर, जो कि भारत के द्वारा एक घोषित इनामी आतंकी था, उसकी मौत के पीछे भारत का हाथ है। और ये कहते हुए नजर आते हैं कि एक कैनेडियन व्यक्ति था। इनके द्वारा कहा जा रहा है कि भारत ने ये गलत किया था। असल में इन्हें शायद ये जानकारी नहीं है कि पूरी दुनिया के सामने इनडायरेक्ट तरीके से ये कह रहे हैं कि ये एक आतंकवादी का समर्थन करते हैं। जिस प्रकार से पूरी दुनिया को, दुनिया के आगे पाकिस्तान का पर्दाफाश भारत के द्वारा किया गया, आज ग्लोबल आइसोलेशन पाकिस्तान देख रहा है, कटोरा हाथ में पाकिस्तान के आ चुका है। ऐसी हालत आने वाले समय में शायद कनाडा की भी हो सकती है। आप अपनी राय कमेंट बॉक्स के माध्यम से इस बारे में जरूर रखें। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने भारत सरकार पर सिख नेता की हत्या का आरोप लगाया है। अब ये सिख नेता जो है वो असल में एक वांटेड इनामी आतंकी है भारत की तरफ से। ट्रूडो ने सोमवार को संसद में कहा, भारत सरकार के एजेंट्स ने जून में कनाडा के ब्रिटिश कोलंबिया में, ब्रिटिश कोलंबिया वो क्षेत्र है जहां पर बड़ी मात्रा में सिख समुदाय रहता है। अब ये आखिर कर क्यों रहे हैं ऐसा, आतंकियों का समर्थन क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये जो हैं देश के अंदर चीप पॉलिटिक्स खेल रहे हैं, एक गंदी राजनीति ये खेल रहे हैं। ये सिर्फ वोट लेने के चलते गलत लोगों को भी सही ठहराने का प्रयास कर रहे हैं ट्रूडो। इनके देश में भी ये काफ़ी ट्रोल इसी चल, के चलते होते हैं।
ब्रिटिश कोलंबिया में सिख समुदाय के नेता हरदीप सिंह निज्जर की हत्या की थी। ट्रूडो ने यह भी कहा कि 9-10 सितंबर को भारत में हुई G20 बैठक के दौरान उन्होंने भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने इस मुद्दे को उठाया था। कनाडाई सरकार को खुफिया जानकारी मिली है कि उसके आधार पर वो ऐसा आरोप लगा रहे हैं। असल में आप ये जो कह रहे हैं कि भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने इस मुद्दे को इन्होंने उठाया था, तो एक सेशन आज से 3 दिन पहले हमने साझा किया था कि राइटर्स के द्वारा जो खबर आई थी निकलकर internationalnews में प्रकाशित कर दी गई थी कि मोदी जी ने डांट दिए हैं कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो। सख्त लहजे के अंदर इनसे कह दिया गया था कि आप खालिस्तान का समर्थन बंद कर दीजिए, बावजूद उसके ये चिढ़ जाते हैं और चिढ़कर अपने देश में जाकर फिर से गलत कदम इनके द्वारा उठाए जाते हैं। हमारे जो विदेश विभाग के प्रवक्ता हैं सिद्धांत सिब्बल साहब, इनके द्वारा जानकारी आती है India Canada ties on brink, बिल्कुल हमारे संबंध टूटने की कगार पर। Canadian PM Justin Trudeau accuses Indian government of killing Khalistani leader Hardeep Singh Nijjar in the Canadian Parliament. Canada की पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर ट्रूडो ये बात कहते हुए नजर आते हैं। क्या-क्या इनके द्वारा कहा गया, तो इनके द्वारा कहा गया है Canada is a rule of law country, कि कनाडा के अंदर रूल ऑफ लॉ चलता है। ये कैसे रूल ऑफ लॉ की बात कर रहे हैं जहां दूसरे देश की संप्रभुता का सम्मान ये नहीं कर सकते, सिर्फ कुछ वोटों के चलते आतंकवादियों को ये पनाह दे रहे हैं खुलेआम और कहते हैं कि इनके देश का ये व्यक्ति नागरिक था, कि ये एक कैनेडियन नागरिक था हरदीप सिंह निज्जर, कि हमारे नागरिक की हत्या हुई है। अगर इनकी बात मान ली जाए तो जो भी देश, चाहे अफगानिस्तान हो चाहे पाकिस्तान हो, जो कि आतंकवादियों का संरक्षण देते हैं, आतंकवादियों को संरक्षित करके रखते हैं, वो सभी देश सही हो जाते हैं और इन देशों का समर्थन ये करते हैं। इस आधार पर पाकिस्तान जैसे देश भी कह सकते हैं कि कोई आतंकी हमारे देश का नागरिक है, इसीलिए हम उनकी सुरक्षा कर रहे हैं या फिर उनकी तरफदारी कर रहे हैं। ऐसा ही इनके द्वारा किया जा रहा है। एक घोषित आतंकवादी को ये एक कैनेडियन नागरिक बताते हैं और भारत के ऊपर आरोप इस आधार पर लगाते हैं। इसीलिए शुरुआत में कहा गया था कि जस्टिन ट्रूडो बहुत बड़ी कुल्हाड़ी अपने पैर पर खुद मार रहे हैं। Canada is a rule of law country, कैसा रूल ऑफ लॉ है इनके द्वारा अंदर आप देख सकते हैं, वोट के चलते ये कुछ भी अपने देश के अंदर करा सकते हैं। The protection of our citizen and defence is of our sovereignty and fundamental our top priorities have therefore been, इनकी जो दो प्रायोरिटी इनके द्वारा बताई गई हैं, that are law enforcement and security agencies ensures the continued safety of Canadians. मतलब कुल मिलाकर इनके द्वारा जो आगे बात बोली गई, Canada has declared its deep concern to the intelligence and security officers of the Indian government की भारत सरकार के जो ऑफिसर्स हैं उनसे चर्चा चल रही है।
और इनके द्वारा कहा गया है कि भारत के द्वारा इसको मारा गया है। कुल मिलाकर भारत ने कभी ये बात नहीं स्वीकार की। जिस प्रकार से हम इजराइल की खुफिया एजेंसी है मोसाद, या फिर जो रसिया की खुफिया एजेंसी है, या फिर अमेरिका की खुफिया एजेंसी है, इनकी तारीफें हमने वर्ल्ड वाइड सुनी है कि ये देशों के द्वारा दूसरे देशों के अंदर ऑपरेशंस चलाए जाते हैं। उसी तरह से हमारे देश की जो खुफिया एजेंसी है research and analysis wing, raw के नाम से आप जिसे जानते हैं, एक है इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी, इसकी खुद ब खुद तारीफ इनके द्वारा पूरी दुनिया के सामने कर दी जाती है। पूरी दुनिया के सामने बता दिया जाता है कि भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसी जो हैं वो भी इस प्रकार के ऑपरेशंस करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं या फिर कर सकती हैं, क्योंकि इन्हीं के देश के अंदर घुसकर एक आतंकवादी को मार दिया और किसी को कानों कान खबर नहीं हुई। और ये जो है खुद स्वीकार करते हैं दुनिया के सामने कि भारत के द्वारा ऐसा किया गया है। एक जगमीत सिंह ये व्यक्ति है एक पॉलिटिशियन कनाडा के अंदर, ये भी काफ़ी ज़्यादा खालिस्तानों का रखवाला या फिर खालिस्तान समर्थक माना जाता है। कनाडा के अंदर एक पार्टी है जिसको आप न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी के नाम से जानते हैं। ये व्यक्ति ट्रूडो का समर्थन कर देता है। इन जैसे व्यक्तियों के कारण ही ट्रूडो भारत के खिलाफ गतिविधियां कर रहे हैं। वहीं कनाडा की जो विदेश मंत्री हैं मेलानी जॉली, इन्होंने बताया कि उनकी सरकार ने एक भारतीय डिप्लोमेट को देश से निकाल दिया है जो कनाडा में भारतीय इंटेलिजेंस के प्रमुख थे। हालांकि जॉली ने इस डिप्लोमेट के बारे में कोई जानकारी नहीं दी। ये सारी की सारी खीज है जस्टिन ट्रूडो की, तो घनघोर बेइज्जती ये करा कर गए हैं, उसके बदले में ये उल्टे सीधे कदम बौखलाहट के अंदर उठा रहे हैं। ट्रूडो बोले जांच में सहयोग के लिए भारत पर दबाव बनाएंगे। किस प्रकार का दबाव आप बनाएंगे? असल में भारत ने जो किया था वो काफ़ी सोच समझकर किया था। दिस वे आउट वाली जो न्यूज़ थी, इसके बाद भारत को अच्छी तरह से पता था कि हमारे रिश्ते नहीं होंगे सामान्य। भारत पूरी तरह से तैयार था कि हम आपसे रिश्ते सामान्य रखना भी नहीं चाहते हैं, क्योंकि खालिस्तान के मामले पर हमेशा आपकी उदासीनता देखी गई है। तो भारत इन परिस्थितियों के लिए पहले से ही तैयार था, आप जो काम कर रहे हैं उसके लिए तैयार नहीं थे। न्यूज़ जो है इंटरनेशनल मीडिया के अंदर छप जाती है, चाहे डीडब्ल्यू हो जर्मनी, चाहे राइटर्स हो, चाहे न्यूज़, चाहे सीएनएन हो, तमाम न्यूज़पेपर्स के अंदर ये बात छप जाती है कि कनाडा ने भारत के डिप्लोमेट को बढ़ा बाहर कर दिया है over killing of Sikh activities. कुल मिलाकर भारत की जो खुफिया एजेंसी हैं उनका प्रचार करने में ट्रूडो अपने आप काम में आए। अब किस आतंकी की चर्चा चल रही है, किस आतंकी की मौत की चर्चा चल रही है? हालांकि इनकी जब मौत हुई थी इस आतंकी की, तब भी आपके साथ हमने एक सेशन साझा किया था। इसी व्यक्ति का नाम है हरदीप सिंह निज्जर, जो कि चलाता है एक संगठन। भारत की मोस्ट वांटेड आतंकियों की लिस्ट में शामिल था निज्जर। निज्जर पंजाब के जालंधर के भार सिंहपुरा गांव का रहने वाला था। गांव के सरपंच रामलाल ने बताया कि निज्जर उन्नीस में कनाडा चला गया था। वो खालिस्तान टाइगर फोर्स केटीएफ का प्रमुख था। वो भारतीय एजेंसियों की मोस्ट वांटेड आतंकियों की लिस्ट में शामिल था। एनआईए नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने 40 आतंकियों की लिस्ट जारी की थी, उसमें भी निज्जर का नाम था। ब्रैम्पटन शहर में खालिस्तान के हक में रेफरेंडम करवाने की उस करवाने में उसकी भूमिका थी। निज्जर के खिलाफ पुलिस ने 23 जनवरी 2015 को एक लुकआउट नोटिस और 14 मार्च 2016 को रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया था। यानी कि जो इंटरपोल है, इंटरनेशनल पुलिस है, उसके द्वारा इस व्यक्ति के खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया गया था और इस व्यक्ति को अपने देश का नागरिक बताकर इसका समर्थन ट्रूडो के द्वारा अपने देश की पार्लियामेंट में किया जा रहा है। उसके, उसमें उसके प्रत्यर्पण की मांग की गई थी। कनाडा में निज्जर के खिलाफ 10 लाख रुपए का इनाम भी घोषित किया गया था। खालिस्तान समर्थक संगठनों ने रॉ पर लगाया था निज्जर की हत्या का आरोप। खालिस्तान समर्थक संगठनों ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर निज्जर की हत्या के पीछे भारत की खुफिया एजेंसी रॉ का हाथ बताया था। 23 जून को कनाडा के दो सिख संगठन ब्रिटिश कोलंबिया गुरुद्वारा और council of Ontario gurdwara committee ने इस मामले में minister of public safety Marco Mendicino एक लेटर लिखा था। उसमें इन्होंने आरोप लगाया था कि निज्जर की हत्या के पीछे भारत की एजेंसियों का हाथ है और ऐसी ही बात फिलहाल ट्रूडो के द्वारा की जा रही है। 8 जुलाई को कनाडा में खालिस्तान फ्रीडम रैली निकाली गई थी। कुल मिलाकर हरदीप सिंह निज्जर की याद में खालिस्तान समर्थक समर्थक संगठन जो थे 8 जुलाई को कनाडा में खालिस्तान फ्रीडम रैली इनके द्वारा निकाली गई थी और ये सब हो रहा था जस्टिन ट्रूडो की नाक के नीचे। जस्टिन ट्रूडो के मजे भी सोशल मीडिया पर लोगों के द्वारा काफ़ी ले लिए जाते हैं। एक वेरीफाइड यूजर हैं, इनके द्वारा कहा जाता है Trudeau says Indian government agents behind killing of Hardeep Singh Nijjar, कि ये कहते हैं कि इंडियन एजेंट्स हैं इसकी हरदीप सिंह निज्जर की मौत के पीछे। इट्स इफ इट्स ट्रू, कि ये यदि सत्य है, hats off to the Indian government, घर में घुसकर मारा। ये काफ़ी बड़ी बात इनके द्वारा बोली गई है कि भारत की जो खुफिया एजेंसी हैं इतनी सक्षम है कि घर में घुसकर लोगों को मार सकती हैं। A member of extreme left group involve in terrorism, एक ऐसा व्यक्ति जो कि आतंकवाद के अंदर लिप्त था, and funded by Soros drop की इनको जो है फंड कनाडा के द्वारा दिया जाता था और ये व्यक्ति जो है उस व्यक्ति की मौत पर आंसू बहा रहे हैं। लोग इनके काफ़ी मजे ले लेते हैं। क्या पहली बार ऐसा किया गया है ट्रूडो के द्वारा? तो भारत के अंदर जब एक किसान आंदोलन चला था तो किसानों के आंदोलन के पीछे भी ट्रूडो ने भारत विरोधी गतिविधियां की थी और साथ में खालिस्तान के मामले में भी ये भारत विरोधी गतिविधियां करते हुए नजर आ रहे हैं। अब एक और महिला हैं जो कि सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी ज़्यादा वायरल इनका ये वीडियो हो रहा है। इस वीडियो के अंदर ये महिला रोती हुई दिखाई दे रही हैं और जस्टिन ट्रूडो के ऊपर आरोप लगा रही हैं कि इस हमले के पीछे या फिर इस सब के पीछे जस्टिन ट्रूडो खुद भी हो सकता है। Failing Canadian economy, highest inflation ever, कि कनाडा के अंदर इतना इन्फ्लेशन आज तक नहीं आया जितना अब आया है। कनाडा के अंदर लोगों के पास नौकरी नहीं है, खाने के लिए खाना नहीं है। ये खुद कहती नजर आती हैं कि इनकी लाइफ बहुत मुश्किल चल रही है और इसके पीछे हैं जस्टिन ट्रूडो। और जस्टिन ट्रूडो पूरी दुनिया का या कहें कि कनाडा की जो जनता है उसका ध्यान असल मुद्दों से भटका कर इस प्रकार की बातें कर रहे हैं। एक और व्यक्ति हैं जिनके द्वारा कहा गया, Justin Trudeau believes that Indian agents kill Khalistani Tiger Force KTF chief Hardeep Singh Nijjar in Canada. Khalistani terrorist Nijjar was involved in targeted killings in India. Bharat के अंदर टारगेटेड किलिंग्स कराने में निज्जर इन्वॉल्व था। पुजारी की एक हत्या हुई थी पंजाब के अंदर, उसमें निज्जर का हाथ आया था। ऐसी ही कई घटनाओं के अंदर निज्जर का हाथ आया था। तो ऐसा आतंकी एक मारा गया है, उसके पीछे भारत को ये जिम्मेदार ठहराए हैं और लोगों के द्वारा कहा जा रहा है now Canadian PM is running Khalistan movement की जो कनाडा के प्रधानमंत्री हैं जस्टिन ट्रूडो, ये खुद अब खालिस्तान मूवमेंट चला रहे हैं। स्मिता पारेख एक और यूज़र हैं, वो लिखती हैं कि करीमा बलोच, पाकिस्तान के अंदर बलोचिस्तान का मुद्दा बिल्कुल ऐसा ही है। पाकिस्तान के अंदर बलोच लोग जो हैं पाकिस्तान सरकार से खिलाफ होकर बलूचिस्तान नाम के अलग देश की डिमांड करते हैं। उसी तरह से करीमा बलोच नाम की एक एक्टिविस्ट हुआ करती थी, पाकिस्तान की ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट थी, इनकी भी मौत हुई थी कनाडा में। ये भी अपने घर पर मृत पाई गई थी, ये इनका भी मृत शरीर मिला था मिला था। Foul play suspected, did you see Trudeau expelling Pak diplomat? क्या इस औरत की या कहें इस महिला की मृत्यु हो जाने पर क्या ट्रूडो ने पाकिस्तान के ऊपर भी आरोप लगाया? ये दोहरा रवैया क्यों हो रहा है? एक व्यक्ति यदि जब निज्जर मरता है तो भारत सरकार के ऊपर आरोप लगाए जाते हैं और भारत का डेवलपमेंट बाहर कर दिया जाता है, और दूसरी तरफ एक बलोच की मृत्यु होती है तब जो है ये ट्रूडो की सरकार मौन रहती है। लोगों के द्वारा इस प्रकार के प्रश्न इनके ऊपर उठाए जा रहे हैं। जब भारत की सरकार से ये सवाल पूछे गए कि क्या इन आरोपों में कोई दम है, तो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, हमारा जो विदेश मंत्रालय है, उसकी तरफ से साफ मना कर दिया जाता है कि ऐसा कुछ भी हमारे द्वारा नहीं किया गया है। India rejects allegations by Canada, हम इन आरोपों को सिरे से खारिज करते हैं। आप देख सकते हैं जो हमारे मिनिस्टर हैं राजीव चंद्रशेखर साहब, उनके द्वारा भी मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स का जो लेटर है उसको पूरी तरह से ट्वीट करके पूरी दुनिया को जानकारी दे दी जाती है कि हम कनाडा के इन सब आरोपों को सिरे से खारिज करते हैं। आपकी क्या राय है इस मामले में, कमेंट के माध्यम से जरूर रखें। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको अच्छी तरह से समझ में आया हो, पसंद आया हो। वीडियो को लाइक करना, अपने साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।